त्योहारों के दिनों में मिठाइयाँ तो खूब लानी पड़ती है मार्केट से, या फिर हम इसे घर पे ही बनाएँ तो चलिए घर पे ही बनाते हैं बहुत ही मज़ेदार सी मिठाई। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप सबका मेरे किचन में मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। वीडियो पसंद आएगा आज का तो लाइक करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक बाउल में मैदा। मैदा मैंने कटोरी से लिया है दो कटोरी, लेकिन मेज़रमेंट में देखें तो ये ढाई सौ ग्राम है। इसमें मैंने डाला आधा छोटा चम्मच नमक, लगभग दो पिंच। और अब मैंने डाला आधा कप के लगभग घी, यानी कि दो बड़े चम्मच घी। इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे या बढ़िया से इस तरीके से मोयंग कर लेंगे। ये देखिए, बाइंड होने लगे तब समझिए हमारा ये बढ़िया से मोयंग हो गया है। अब हम इसका डो लगा लेंगे। तो डो लगाने के लिए मैंने लिया है आधा कप के लगभग पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका एक सख्त डो लगाएंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे मलना नहीं है, बस अच्छे से मिक्स कर लेना है और बाइंड कर लेना है इस तरीके से। तो आधा कप के लगभग पानी लगा और ये अच्छे से मैंने सख्त डो लगा लिया। अब इसको ढक दे रही हूँ दस से बारह मिनट के लिए। तब तक मैंने कढ़ाई को गैस पे रखा और इसमें डाला डेढ़ कप चीनी, इसी के साथ एक कप से थोड़ा कम पानी भी। इनको हम अच्छे से पिघलाएंगे और चाशनी बना लेंगे। बहुत हमें इसे गाढ़ा नहीं करना है, एक तार की बढ़िया चाशनी बना लेनी है। यहाँ पे मैंने एक पिंच फूड कलर भी मिलाया है। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो मिला सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दें। तो यहाँ पे बढ़िया से उबाल भी आ गया है, चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है। और अब मैं इसको चेक कर ले रही हूँ कि परफेक्ट चाशनी रेडी है कि नहीं। ये लीजिए, बहुत ही अच्छी सी एकदम स्टिकी चिपचिपी सी हमारी एक तार की चाशनी बन गई है। अब हम गैस को ऑफ करेंगे। चाशनी जब तक ठंडी होगी तब तक हम बालूशाही का सेब तैयार कर लेंगे। तो जी हाँ फ्रेंड्स, हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी एकदम रसीली बालूशाही। ये लीजिए, पहले हम एक पेड़ा लेंगे और इस तरीके से गोल करके हम उसमें उंगलियों की मदद से एक होल करेंगे, एक छेद बना लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा हमारा बालूशाही का टेक्सचर बन गया है। अब हम ऐसे ही सारे बालूशाही को बना के रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार बनेगी हमारी बालूशाही। ये देखिए, मैंने सारे यहाँ पे बालूशाही को रेडी कर लिया। अब हम इनको तलने के लिए ले चलते हैं। तेल को हम एकदम लो फ्लेम पे गर्म कर लेंगे और एक एक करके बालूशाही को हम इसमें डालेंगे। यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स ये ध्यान देना कि हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं रखना है और ना ही बहुत तेज़ गर्म हमें तेल में इसको तलना है। एकदम नॉर्मली जो लो फ्लेम होता है उसी में हमें सारी बालूशाही को तलना है। थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है लेकिन बहुत ही अंदर से खस्ता और परफेक्ट हमारी बालूशाही बनके तैयार होती है। जितने ही देर तक हम इसे तलेंगे आराम से लो फ्लेम पे, उतनी ही अच्छी और परफेक्ट बालूशाही बनेगी। एकदम हलवाई के जैसे ही, एकदम बाज़ार में जैसे मिलती है वैसे ही बनेगी परफेक्टली। बस हमें हर दो से तीन मिनट बाद इसका साइड चेंज कर देना है और दोनों साइड से अच्छे से तल लेना है गोल्डन होने तक। ऊपर से जब ये गोल्डन दिखने लगे, बढ़िया से कलर आ जाए, तब समझिए कि बालूशाही हमारी तल गई है अच्छे से।
आप भी फ्रेंड्स ऐसे ही घर पे बनाइएगा बालूशाही तो कभी भी मार्केट से लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैंने ये देखिए पहला बैच इस तरीके से तल लिया है। हमारी बालूशाही बहुत ही अच्छे कलर में तल के रेडी है। और अब तलने के बाद हम इसको ले चलते हैं चाशनी में डीप करने के लिए। चाशनी हल्की गुनगुनी रहे तभी हमें बालूशाही को इसमें डाल देना है। तो एक एक करके मैंने यहाँ पे बालूशाही को चाशनी में डुबो दिया है और बस पाँच से सात मिनट लगेंगे, हमारी बालूशाही बहुत ही रसीली टेस्टी सी बनके तैयार हो जाएगी चाशनी में। आपको फ्रेंड्स अगर मेरी ये balushahi ki recipe पसंद आई होगी तो मेरा वीडियो लाइक करिएगा, इसी के साथ कमेंट भी करिएगा। आप लोग का कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, एक अलग ही खुशी मिलती है, मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड्स, ताकि मैं और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप तक ला सकूं। इसी के साथ फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया होगा, अगर पहली बार ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। बगल में जो घंटी बनी होगी उसको टच करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, तभी तो मेरी हर एक रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाएगा। और ये लीजिए फ्रेंड्स, देखते ही देखते हमारी बालूशाही अब खाने के लिए तैयार है। मैंने इनको अच्छे से पलट के इधर उधर से सात मिनट तक चाशनी में डीप करके रखा और अब खाने के लिए इसको प्लेट में निकाल ले रही हूँ। देखने में ये जितनी अच्छी लग रही हैं, खाने में इनका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। एकदम मार्केट जैसे, हलवाई जैसे ही बना है ये घर पे। मैं इसको ले चलती हूँ सर्व करने के लिए। थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा दिखे, अट्रैक्टिव दिखे, एकदम बाज़ार जैसे, इसलिए मैंने यहाँ पे ऊपर से रख दिया है थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता। और अब ये हमारी रसीली बालूशाही बनके तैयार है। ये देखिए मैंने एक तोड़ के दिखाया आपको, बहुत ही अच्छे से चाशनी अंदर तक गई है, हमारी परफेक्ट एकदम बालूशाही बनके तैयार है। तो बस अब देर किस बात की, चलते हैं टेस्टी बालूशाही को खा के इंजॉय करते हैं। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मज़ेदार रेसिपी के साथ। Bye bye.